आप सभी का राजकीय महाविद्यालय श्री करणपुर के <clears throat> YouTube channel में स्वागत है। आज हम बीए तृतीय वर्ष के द्वितीय प्रश्न पत्र में भारत का भूगोल, भारत की मिट्टियाँ, उनकी विशेषताएँ और उनका वितरण के बारे में चर्चा करेंगे। भारत की जो कृषि अनुसंधान परिषद है, इसने मिट्टियों के मुख्यतः आठ प्रकार बताए हैं। भारत एक वृहद देश है। यहाँ जलवायु और <clears throat> उच्चावच संबंधी दशाओं में विविधताओं के कारण मिट्टियों में प्रदेश के अनुसार भिन्नता मिलती है। जैसे कि जलोढ़ मिट्टी, यह मिट्टी भारत के 40 प्रतिशत भाग पर फैली हुई है और लगभग 15 लाख वर्ग किलोमीटर के क्षेत्र में। यह तटीय मैदानों में, डेल्टा प्रदेशों में पर्याप्त मात्रा में मिलती है। इसे मुख्यतः बांगर और खादर में बांटा जाता है। प्राचीन जलोढ़ को बांगर कहते हैं और जो नवीन जलोढ़ है उसे खादर कहते हैं। बांगर का सर्वाधिक विस्तार उत्तर प्रदेश में और खादर का सर्वाधिक विस्तार बिहार में है। बांगर की अपेक्षा जो खादर है वह अधिक उपजाऊ होती है। <clears throat> जलोढ़ मिट्टियों में पोटाश, फास्फोरिक अम्ल तथा कार्बनिक तत्वों में धनी होती है, लेकिन नाइट्रोजन और ह्यूमस की इसमें कमी होती है। फिर है काली मिट्टी। काली मिट्टी को रेगुर मिट्टी और कपास मिट्टी भी कहा जाता है। इसका रंग काला होता है और ये कपास की खेती के लिए बहुत ही उपयुक्त मिट्टी है। यह भारत में लगभग पाँच दशमलव छियालीस लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैली हुई है। इसका निर्माण ज्वालामुखी के लावा के अपक्षय और अपरदन से होता है। इसके निर्माण में चट्टानों की जो प्रकृति है उसके साथ वहाँ मिलने वाली जलवायु की महत्वपूर्ण भूमिका रहती है। इसका काला रंग मैग्नाइट, लोहा, एल्यूमिनियम सिलिकेट के कारण होती है। यह गीली होने पर चिपचिपी हो जाती है और सूख जाने पर फिर इसमें दरारें पड़ जाती है।
शुष्क कृषि के लिए यह सबसे उपयुक्त मिट्टी मानी जाती है। इसमें कपास, मोटे अनाज, सूर्यमुखी, खट्टे फल आदि की कृषि की जाती है। लाल मिट्टी, यह मिट्टी लगभग भारत में पाँच दशमलव अठारह लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में विस्तृत है। यह सामान्य से लेकर के भारी वर्षा वाली दशाओं में प्राचीन क्रिस्टलीय शैलों के अपक्षय और अपरदन से बनती है। प्राचीन क्रिस्टलीय शैलों के अपक्षय और अपरदन से। यह अपेक्षाकृत कम उपजाऊ मिट्टी है, इसलिए इसमें सिंचाई की आवश्यकता पड़ती है। ऊंची भूमियों पर यहाँ बाजरा, मूंगफली और आलू की खेती के लिए यह मिट्टी अच्छी मानी जाती है। लाल मिट्टी में घुलनशील लवणों की पर्याप्तता होती है, परंतु फास्फोरिक अम्ल, जैविक पदार्थ और नाइट्रोजन की कमी पाई जाती है। फिर है लेटेराइट मिट्टी। यह मिट्टी एक दशमलव छब्बीस लाख वर्ग किलोमीटर के क्षेत्र में विस्तृत है और यह मुख्यतः उन क्षेत्रों में मिलती है जहां वर्षा अधिक हो, जैसे कि 200 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा, और चूना व सिलिका की वहां उपस्थिति हो। इस मिट्टी में काजू मुख्यतः होता है और मिट्टी में लो ऑक्साइड, एल्युमिनियम ऑक्साइड की प्रचुरता होती है, परंतु नाइट्रोजन की इसमें कमी मिलती है। फिर है पर्वतीय मिट्टी। यह मिट्टी दो दशमलव पिचासी लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में विस्तृत है और इनके नाम से ही पता चलता है कि ये पर्वतों पर मिलती है और पर्वतों पर वृक्ष अधिक होने के कारण ह्यूमस की इसमें अधिकता हो जाती है, जिससे यह मिट्टी अम्ल का गुण रखती है। भारी वर्षा वाले क्षेत्रों में इसमें ह्यूमस अधिक होता है और यहाँ चाय, कॉफ़ी, मसाले आदि इस मिट्टी में <clears throat> उपज ली जाती है। फिर है शुष्क और मरुस्थलीय मिट्टी।
यह एक दशमलव बयालीस लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में शुष्क एवं अर्ध शुष्क क्षेत्रों में फैली हुई है। इस मिट्टी में बालू की मात्रा अधिक होती है, इसलिए यहाँ मोटे अनाजों की खेती की जाती है, जैसे बाजरा और ज्वार। लेकिन राजस्थान में गंगानगर ज़िले में सिंचाई की सुविधा उपलब्ध होने के कारण इस मिट्टी में गेहूँ व कपास का भी उत्पादन संभव हो पाया है। लवणीय एवं क्षारीय मिट्टी। यह मिट्टी देश में एक दशमलव सत्तर लाख वर्ग किलोमीटर के क्षेत्र पर विस्तृत है। यह मिट्टी राजस्थान, पंजाब, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, तमिलनाडु, हरियाणा आदि के शुष्क और अर्ध शुष्क क्षेत्रों में मिलती है। इन मिट्टियों में सोडियम व मैग्नीशियम की अधिकता रहती है और इसके कारण मिट्टी लवणीय तथा कैल्शियम व पोटेशियम की अधिकता के कारण क्षारीय हो जाती है। जो लवणीय होती है वो होती है सोडियम और मैग्नीशियम के कारण, और जो क्षारीय होती है वो होती है कैल्शियम और पोटेशियम के कारण। अतः ये खेती के लिए उपयुक्त नहीं है और इनको अलग-अलग स्थानों पे अलग-अलग नामों से पुकारा जाता है, जैसे कल्लर, उसर, रेह आदि। फिर है पीट मृदा। इसका निर्माण अत्यधिक नमी वाले दशाओं में होने के कारण, जैसे जहाँ अधिक वर्षा होती है, दलदली क्षेत्र, गीला क्षेत्र होता है, जो मुख्यतः तटीय प्रदेशों में, नदी के बहाव वाले क्षेत्रों में इस प्रकार की मिट्टी का निर्माण होता है। इनमें लौह तत्व की उपस्थिति और बड़ी मात्रा में वनस्पतियों के कारण यह मिट्टी कृषि के लिए अनुपयुक्त रहती है। <clears throat> फिर है मिट्टी की उर्वरता में कमी क्यों हो जाती है? एक तो पोषक तत्वों का ह्रास हो जाता है उनमें, क्योंकि फसल हटाने के क्रम में किसान बारी-बारी एक ही प्रकार की फसल लेने से मिट्टी में उस विशेष तत्व की कमी हो जाती है। भारी वर्षा के कारण निक्षालन की समस्या आती है और नदियों और वायु के अपरदन के कारण मिट्टी की ऊपरी परत हट जाती है और कृषि के दोषपूर्ण प्रबंधन प्रबंधन के कारण।
फिर है कि मृदा अपरदन के क्या परिणाम होते हैं, कैसे होता है, क्यों हो जाता है। नदियों में बाढ़ आने से और उर्वरता में कमी आ जाती है, जल धाराओं में मिट्टी का जम जाना और जो बांध बनाए गए हैं उनकी पुरानी स्थिति के कारण ये मृदा अपरदन के परिणाम होते हैं। फिर है संरक्षण के उपाय। मिट्टी के बहाव को, कटाव को रोका जाए, उसके लिए क्या करना चाहिए? उसके लिए पर्वतीय जो ढलान है वहाँ पर पेड़ लगाने जानी, लगाए जाने चाहिए। जो खेती है वो पट्टीदार होनी चाहिए, सीढ़ीदार कृषि की जानी चाहिए। नदी के बहाव के बीच में अगर ढाल है तो वहाँ अवरोधी बांध बनाए जाने चाहिए। पेड़ों को लगाकर वायु के बहाव को कम करना चाहिए और समय-समय पर भूमि को खाली छोड़ देना चाहिए ताकि उसकी उर्वरता बनी रहे। तो ये थी राजस्थान में, भारत में मिट्टियों का वितरण और उनकी विशेषताएं। जलोढ़ मिट्टी मुख्यतः नदी और नदी बहाव वाले क्षेत्रों में, जैसे पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, बिहार, इन क्षेत्रों में मिलती है। जो काली मिट्टी है वो है मुख्यतः महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, उत्तरी कर्नाटक और गुजरात में। जो लाल मिट्टी है वह प्रायद्वीपीय पठार के उत्तरी पूर्वी भाग में झारखंड, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, तेलंगाना, तमिलनाडु आदि क्षेत्रों में। और जो लेटेराइट मिट्टी है वो पश्चिमी घाट में, जैसे केरल, तमिलनाडु, छोटा नागपुर का पठार, मेघालय, इन राज्यों में लेटेराइट मिलती है। पर्वतीय मिट्टी जम्मू कश्मीर, वर्तमान समय में जैसे लद्दाख और <clears throat> हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश में। शुष्क और मरुस्थलीय मिट्टियों के बारे में चर्चा हो ही गई हमारी कि ये पश्चिमी राजस्थान और जो तमिलनाडु है, महाराष्ट्र है, इनके शुष्क और अर्ध शुष्क क्षेत्रों में। तो ये थी भारत में मिट्टियों का वितरण और उनकी विशेषताएं।